हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं DAGMAR Model क्या होता है। अभी डागमार जो है ये एक एब्रीविएशन है, मतलब शॉर्ट फॉर्म है, जिसका फुल फॉर्म होता है defining advertising goals and measuring advertising result. DAGMAR model जो है वो Russel Colley जो है इन्होंने 1961 में डेवलप किया था। बेसिकली ये DAGMAR Model होता क्या है, तो ये एक मार्केटिंग अप्रोच है जिससे हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो एडवर्टाइजिंग कैंपेन है या जो भी एड हमने बनाया हुआ है उसका रिजल्ट मेजर किया जाता है। मतलब हमारा एडवर्टीजमेंट कितना इफेक्टिव हुआ वो यहाँ पे मेजर किया जाता है। तो उसके लिए यहाँ पे Russel Colley जो है इन्होंने चार स्टेप्स दिए हैं जो आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं। So according to DAGMAR model, DAGMAR model जो होता है उसमें क्या किया जाता है, एडवर्टाइजिंग करके कस्टमर के साथ कम्युनिकेट किया जाता है। मतलब हमारे प्रोडक्ट के बारे में हम लोग क्या करते हैं, कस्टमर के साथ कम्युनिकेट करते हैं एडवर्टाइजिंग के थ्रू। फिर बाद में हम लोग कस्टमर के बीच में हमारे प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करते हैं। फिर उन लोगों को जो प्रोडक्ट की नेसेसरी डिटेल्स है, जैसे कि प्रोडक्ट के फीचर्स क्या है, बेनिफिट क्या है, प्रोडक्ट कहाँ पे अवेलेबल है, कैसे यूज करना है, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है कस्टमर को प्रोवाइड की जाती है। फिर यहाँ पे कस्टमर के माइंड में एक पॉजिटिव एटीट्यूड जो होता है प्रोडक्ट के बारे में वो एडवर्टाइजिंग से क्रिएट किया जाता है और फाइनली कस्टमर को प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए इंड्यूस किया जाता है या कन्विंस किया जाता है। सो, ये जो एडवर्टाइजिंग का रिजल्ट है वो यहाँ पे DAGMAR Model से जो है वो मेजर किया जाता है। मतलब कि स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे क्या किया जाता है, एडवर्टाइजिंग के थ्रू कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए यहाँ पे इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि सबसे पहले यहाँ पे कस्टमर के माइंड में अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है, फिर प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन उनको दी जाती है, फिर एटीट्यूड डेवलप किया जाता है एंड फाइनली उनको प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए कन्विंस किया जाता है। तो ऐसे चार स्टेप जो है वो DAGMAR Model में दिए हुए हैं और ये चार स्टेप्स के थ्रू एडवर्टाइजिंग के थ्रू यहाँ पे कस्टमर को प्रोडक्ट जो है वो बेचा जाता है। तो हमारा एडवर्टीजमेंट कितना इफेक्टिव हुआ या एडवर्टाइजिंग का रिजल्ट क्या निकला वो हम लोग यहाँ पे DAGMAR Model से मेजर कर सकते हैं। वो यहाँ पे Russel Colley इन्होंने बताया हुआ है। तो आप लोगों को यहाँ पे डागमार का फुल फॉर्म याद रखना है। डागमार जो है उसको किसने इंट्रोड्यूस किया उनका नाम याद रखना, Russel Colley, और उन्होंने कब ये इंट्रोड्यूस किया था, 1961 में। अभी ये जो DAGMAR Model है इसके अंदर कौन से चार स्टेप्स दिए हुए हैं वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले है अवेयरनेस क्रिएट करना। ऑब्वियसली एडवर्टाइजिंग जो होता है उसके थ्रू यहाँ पे एडवर्टाइजर क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर के माइंड में अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, because awareness जो होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो इसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है awareness is a prime aspect of creating positive impression in the customers mind. मतलब यहाँ पे क्या किया जाता है, एडवर्टाइजिंग करके कस्टमर के माइंड में प्रोडक्ट के बारे में एक पॉजिटिव इंप्रेशन क्रिएट किया जाता है। Before buying a product the customer should know the brand, new product launch and new offer. मतलब कोई भी प्रोडक्ट परचेस करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, ब्रांड को जानना चाहते हैं या कौन से कौन से नए प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हो रहे हैं या कौन से कौन से ऑफर्स आ रहे हैं उसके बारे में कस्टमर जानना चाहते हैं। सो अवेयरनेस क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे कस्टमर्स को नए प्रोडक्ट के बारे में, नए ब्रांड्स के बारे में, नए ऑफर्स के बारे में पता चलेगा।
और एडवर्टाइजिंग का जो फंडामेंटल टास्क है या बेसिक टास्क या इंपॉर्टेंट टास्क ये है कि कस्टमर के बीच में ये जो नए प्रोडक्ट्स है, नए ऑफर्स है, नए ब्रांड है, उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना। So therefore the company should build such an ad that reaches to the target audience. So कभी भी कोई भी एडवर्टीजमेंट जब क्रिएट की जाती है तो ऐसी क्रिएट करनी चाहिए कि जिसकी वजह से कस्टमर जो है उनके बीच में प्रोडक्ट के बारे में अच्छी अवेयरनेस जो है हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। सो DAGMAR Model में सबसे पहले क्या बताया हुआ है कि हम लोग को एडवर्टाइजिंग के थ्रू कस्टमर के बीच में प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना है, बिकॉज विदाउट अवेयरनेस कोई भी प्रोडक्ट जो कस्टमर परचेज करते नहीं है। जैसे आप लोग देख सकते हो कि आप लोग जितने भी प्रोडक्ट परचेज करते हो उसमें से मैक्सिमम प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिनके बारे में आप लोगों ने एडवर्टीजमेंट में कहीं ना कहीं पे देखा है, सुना है या पढ़ा हुआ है, एंड उसकी वजह से आप लोग वो प्रोडक्ट को परचेज करते हो। So awareness plays very important role. तो कोई भी मार्केटर जब एडवर्टाइजिंग बनाता है तो उसमें अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करने के लिए उन लोगों को एडवर्टीजमेंट जो है उस तरीके से इफेक्टिव बनाना पड़ता है। Then second step is comprehension. अभी कॉम्प्रहेंशन मतलब क्या होगा कि यहाँ पे हम लोग कॉम्प्रहेंशन का मीनिंग लेंगे डिटेल प्रोवाइड करना। अभी प्रोडक्ट के बारे में सिर्फ अवेयरनेस क्रिएट करना सफिशिएंट नहीं है, मतलब एडवर्टीजमेंट करके हमने कस्टमर को बताया कि ये हमारा प्रोडक्ट है और हो गया, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे हम लोग को क्या करना पड़ेगा, कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देना भी बहुत जरूरी है। सो एक डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पे कस्टमर को प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि जब प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन कस्टमर को मिलेगी तब जाके कस्टमर वो प्रोडक्ट को परचेस करने के बारे में सोचेंगे। सो कॉम्प्रहेंशन में क्या किया जाता है, कस्टमर को प्रोडक्ट की डिटेल इंफॉर्मेशन जो होते हैं वो प्रोवाइड की जाती है। अभी हम लोग यहाँ पे डेल कंपनी का एग्जाम्पल लेते हैं कि डेल कंपनी जो है वो अपना अगर सपोज लैपटॉप मार्केट में लॉन्च कर रही है तो वो क्या करेंगे, उसका एडवर्टीजमेंट करेंगे और वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू वो लोग क्या करेंगे, अपने लैपटॉप के फीचर्स बताएंगे, जैसे कि उनका प्रोसेसर कैसे उन्होंने एनहांस किया हुआ है, उन लोगों का स्क्रीन कैसे प्रोटेक्टेड है, या उन्होंने अपना स्टोरेज कैसे इंप्रूव किया है। ये सब चीजें वो लोग क्या करेंगे, एडवर्टीजमेंट में हाईलाइट करेंगे, ताकि कस्टमर्स को यहाँ पे क्या होगा, प्रोडक्ट जो है वो परचेस करने के लिए थोड़ा सा वो कन्विंस हो सकते हैं। क्योंकि लैपटॉप के अंदर प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट होता है, स्क्रीन प्रोटेक्शन और स्टोरेज काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये स्पेशल फीचर जो है प्रोडक्ट के, यहाँ पे उन्होंने क्या किए हैं, एडवर्टीजमेंट के थ्रू हाईलाइट किए, उसको बोलते हैं कॉम्प्रहेंशन करना। सो कॉम्प्रहेंशन मतलब क्या कि प्रोडक्ट के बारे में डिटेल कस्टमर्स को प्रोवाइड करना। Then next step is conviction. अभी कन्विक्शन जो होता है, इस स्टेप में क्या होता है, कस्टमर जो होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि उनको प्रोडक्ट को परचेस करना चाहिए कि नहीं। जनरली यहाँ पे कस्टमर्स क्या करते हैं, कोई भी प्रोडक्ट परचेस करने से पहले कंपैरिजन करते हैं। जैसे कि सपोज आप लोग लैपटॉप परचेस कर रहे हो तो आप लोग क्या करोगे, दो तीन ब्रांड के लैपटॉप को कंपेयर करके देखोगे, उसके सारे फीचर्स आप लोग देखोगे, प्राइस देखोगे, और फिर बाद में आप डिसाइड करोगे कि कौन सा लैपटॉप जो है उसमें काफी अच्छे फीचर्स है, काफी अच्छा प्राइस में वो आपको ऑफर किया जा रहा है, फिर बाद में आप वो प्रोडक्ट को परचेस करते हो।
तो यहाँ पे एडवर्टाइजर क्या करते हैं कि अपना प्रोडक्ट जो है वो दूसरे प्रोडक्ट के साथ कंपेयर करके बता सकते हैं कि हमारा प्रोडक्ट कैसे उनके लिए ज्यादा बेनिफिशियल हो सकता है या हमारे प्रोडक्ट में कैसे स्पेशल फीचर्स है जो कस्टमर को काफी ज्यादा यूजफुल होने वाले हैं। सो बेसिकली यहाँ पे क्या किया जा रहा है, कस्टमर को कन्विंस किया जा रहा है और प्रोडक्ट को उनको परचेस करने के लिए इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। Because हमने अवेयरनेस क्रिएट किया है, मतलब कस्टमर को अभी प्रोडक्ट के बारे में पता है। हम लोग ने कॉम्प्रहेंशन भी किया है, मतलब कस्टमर को प्रोडक्ट की डिटेल्स भी पता है। अभी सिर्फ कस्टमर को क्या करना है, कन्विंस करना है। तो बेसिकली कंपनीज क्या करती है, प्रोडक्ट के अंदर क्या स्पेशल है, क्या इनोवेटिव है या क्या नया है, वो यहाँ पे हाईलाइट किया जाता है और कस्टमर को कन्विंस किया जाता है प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए। तो यहाँ पे इस तरीके से दिखाया जाता है कि कॉम्पिटिटर के ब्रांड से हमारा ब्रांड जो काफी अच्छा है और हमारे ब्रांड में आप लोगों को ये स्पेशल चीजें मिल सकती है करके। अभी यहाँ पे 2020 में फेसबुक मेटा का जो एडवर्टीजमेंट आया है उसके बारे में एग्जांपल दिया है कि फेसबुक अपना एडवर्टीजमेंट कर रहा था जिसमें उन्होंने दिखाया कि एक लेडी जो उसको खुद का अपना बिजनेस स्टार्ट करना है तो उसको फेसबुक के दो यूजर जो है वो बिजनेस करने में हेल्प करते हैं। और स्लोली स्लोली क्या होता है, बहुत सारे लोग जो फेसबुक के थ्रू वो लेडी के बिजनेस के साथ ज्वाइन होते हैं और उसको बिजनेस करने के लिए हेल्प करते हैं। तो किस तरीके से फेसबुक जो है वो सोशल नेटवर्क हमारा क्रिएट करता है, कैसे हम लोग अपना बिजनेस जो है वो यहाँ पे फेसबुक के थ्रू एक्सपांड कर सकते हैं, कैसे हम लोग लोगों को हमारे बिजनेस के तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, वो यहाँ पे दिखाने की कोशिश की हुई है। तो फेसबुक जैसे सोशल नेटवर्किंग कंपनी जो है उन्होंने भी यहाँ पे एडवर्टीजमेंट के थ्रू बताया कि हम लोग का जो फेसबुक ये सोशल मीडिया ऐप है उसके थ्रू आप लोग क्या कर सकते हो, लोगों के साथ कनेक्ट कर सकते हो, खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। तो हर एक एडवर्टाइजर यहाँ पे क्या करता है, अपने प्रोडक्ट के अंदर क्या स्पेशल है और कैसे हम लोग कॉम्पिटिटर से अलग है, ये यहाँ पे कस्टमर को बताने की कोशिश की जाती है और कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए कन्विंस किया जाता है। Because ये ऐसा स्टेप है जहाँ पे कस्टमर को प्रोडक्ट इंटरेस्टिंग लग सकता है, वर्दी लग सकता है और अगर कस्टमर को प्रोडक्ट अच्छा लगा तो उसको परचेस करेंगे। इसके लिए कस्टमर को कन्विंस करना बहुत जरूरी है। सो, ज्यादातर मार्केटर्स यहाँ पे क्या करते हैं, कस्टमर को कन्विंस करने के लिए अपने प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट के साथ कंपेयर करते हैं और कैसे हमारा प्रोडक्ट बेस्ट है वो यहाँ पे दिखाने की कोशिश करते हैं। जहाँ पे आप लोग फेसबुक का एग्जाम्पल दे सकते हो कि फेसबुक ने 2020 में जब ये अपना एडवर्टीजमेंट किया था तो उसमें उन्होंने दिखाया था कि दूसरे नेटवर्किंग साइट से हमारे नेटवर्किंग साइट जो काफी ज्यादा अच्छी है और वहां पे उन्होंने एक लेडी दिखाई थी जिसको अपना बिजनेस शुरू करना था, तो कैसे उसको दो यूजर्स मिलते हैं जो उसको उसके बिजनेस में हेल्प करते हैं और स्लोली स्लोली उसको काफी सारे लोग मिलते हैं जो उसके बिजनेस में उसको हेल्प करते हैं और उसका बिजनेस एक्सपांड होता है। तो इस तरीके से फेसबुक ने क्या किया, पब्लिक को अपना फेसबुक अकाउंट क्रिएट करने के लिए कन्विंस किया। तो ऑब्वियसली जितने फेसबुक के यूजर्स बढ़ेंगे उतना उनका बिजनेस बढ़ेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट के थ्रू कस्टमर को कन्विंस किया जाता है।
और फिर लास्ट स्टेप होता है एक्शन। यहाँ पे क्या होता है, कस्टमर प्रोडक्ट को फाइनली परचेस करते हैं। अभी एडवर्टाइजर क्या कर सकते हैं ताकि कस्टमर वो प्रोडक्ट को जो है वो ऑन द स्पॉट परचेस करे, तो उसके लिए वो लोग अलग अलग ट्रिक यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे एडवर्टीजमेंट जो होते हैं उसके अंदर लिखा रहता है कि लास्ट डेट करके, या फिर लिखा रहता है लिमिटेड ऑफर करके, या फिर वहाँ पे लिखा रहता है कि अगर आप अभी ऑर्डर प्लेस करोगे तो आप लोगों को ये पर्टिकुलर बेनिफिट मिलेगा या इतना डिस्काउंट आपको अभी ऑन द स्पॉट मिलेगा करके। या फिर बहुत सारे एडवर्टीजमेंट में बताया जाता है कि पहले दस कस्टमर्स के लिए या पहले बीस कस्टमर्स के लिए स्पेशल ऑफर है जिसके थ्रू आपको इतना डिस्काउंट मिलेगा या ये ऑफर में आपको मिल सकता है करके। सो, ऐसे अलग अलग टेक्निक्स जो होते हैं वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू यूज किए जाते हैं और कस्टमर को प्रोडक्ट जो है वो परचेस करने के लिए इन्फ्लुएंस किया जाता है। जैसे कि सपोज किसी कोचिंग क्लास का अगर एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, तो कोचिंग क्लास के एग्जाम्पल में क्या होगा कि वो लोग क्या करेंगे, पहले अवेयरनेस क्रिएट करेंगे सब जगह पे बैनर्स वगैरह लगा के, फिर बाद में वो लोग अपने कोचिंग क्लास के जो फीचर्स है उसको हाईलाइट करेंगे, मतलब उन्होंने कॉम्प्रहेंशन किया, फिर बाद में वो स्टूडेंट्स को कंपेयर करके बताएँगे कि हमारा रिजल्ट जो है दूसरे कोचिंग क्लास से काफी अच्छा है, तो कन्विक्शन हो गया। और लास्ट में फिर वो लोग क्या करेंगे, वो बताएँगे कि अगर आप लोगों ने इस पर्टिकुलर डेट तक एडमिशन लिया तो आपको इतना डिस्काउंट मिलेगा, या फिर वो लोग अपने एडवर्टीजमेंट में बताते हैं कि लिमिटेड सीट्स अभी अवेलेबल है। तो ऐसे कुछ यहाँ पे टेक्निक्स कोचिंग क्लास के द्वारा यूज किए जाते हैं और स्टूडेंट्स को एडमिशन लेने के लिए इन्फ्लुएंस किया जाता है। सो, ये इस तरीके से ये लास्ट स्टेप होता है जहाँ पे कुछ ऐसे वर्ड्स वगैरह एडवर्टीजमेंट में यूज किए जाते हैं ताकि कस्टमर जो है तुरंत आके वो प्रोडक्ट को परचेस करे। बिकॉज कस्टमर हमारे अभी कन्विंस हो चुके हैं, अभी सिर्फ उनको प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए लगाना है, इसके लिए ये सब जो लास्ट डे या फिर last few days are left या फिर लिमिटेड ऑफर या फिर purchase the product within this date and you will get the special discount, ऐसे कुछ वर्ड जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं और कस्टमर को प्रोडक्ट परचेस करने के लिए यहाँ पे इन्फ्लुएंस किया जाता है। सो, देखो इस तरीके से यहाँ पे एडवर्टीजमेंट के थ्रू अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है। देन सेकेंड स्टेप में हमने देखा कि कॉम्प्रहेंशन मतलब प्रोडक्ट की डिटेल दी जाती है। थर्ड स्टेप में हमने देखा कि कस्टमर को कन्विंस किया जाता है और फोर्थ स्टेप में हमने देखा कि कस्टमर को एक्शन मतलब प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए इन्फ्लुएंस किया जाता है। सो, उसी को यहाँ पे बोला जाता है defining advertising goal and measuring advertising result. मतलब क्या कि एडवर्टाइजिंग जो कैंपेन हमने बनाया हुआ है या एड जो हमने बनाया है उसका रिजल्ट जो है यहाँ पे मेजर किया जाता है कि हमारा एडवर्टीजमेंट जो है वो इफेक्टिव हुआ है कि नहीं। अगर कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को फाइनली परचेस करते हैं मतलब हमारा एडवर्टीजमेंट जो है वो इफेक्टिव हुआ है। अगर कस्टमर ने प्रोडक्ट को परचेस नहीं किया तो हमारा एडवर्टीजमेंट अभी भी इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं है, उसमें हम लोग को फिर नेक्स्ट टाइम कुछ ना कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे और उसको इफेक्टिव बनाना पड़ेगा। So this was all about DAGMAR Model by Russel Colley. Thank you students. Please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.